Hello everyone, how are you? Today we will solve class 5th, Maths Worksheet, Topic, Factors and Common Factors. आज हम class 5th, Maths की Worksheet solve करेंगे, Topic, Factors and Common Factors. तो चलिए, Worksheet solve करते हैं. Question 1, complete the multiplication chart given below. नीचे दी गई गुना की तालिका को पूरा करो. तो चलिए, तालिका को पूरा करते हैं. तो बच्चो, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर एक table दी हुई है. और इस table को हमें complete करना है. एक को एक से गुना करेंगे, तो एक आएगा. फिर एक को दो से करेंगे, तो दो. एक को तीन से करेंगे, तो तीन. एक को चार से गुना करेंगे, तो चार. इसी परकार हम इसे पूरा कर देंगे. दूसरा करेंगे, दो को एक से गुना करा, दो. फिर दो को दो से गुना करा, चार. दो को तीन से गुना करा, छे. दो को चार से गुना किया, तो आठ. 2 को 5 से गुना किया 10 2 गुना 6 किया तो 12 यहां पहले से लिखा हुआ है तो बच्चो आपकी सुविदा के लिए मैंने इस टेबल को complete कर दिया है जिसे देखकर आप भी अपनी टेबल को complete कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं Question 2 Look at the factor tree of 18 given below and make another factor tree of 18 in the space provided नीचे दिये गए 18 के गुनानखंड व्रिक्स को देखिए और 18 का एक दूसरा गुनानखंड व्रिक्स दिये गए खारली स्थान में बनाईए आप देख सकते हैं यहां पर 18 को पहले 9 और 2 में डिवाइड किया उसके बाद 9 को 3 और 6 तो बच्चों यह 6 जो लिखा है यह गलत लिखा है इसे आप काट कर 3 करेंगे तो यह 3 और 3 में हो जाएगा क्योंकि 3 3 जा 9 चलिए अब दूसरा 18 का फेक्टर ट्री कम्प्लीट करते हैं 18 को हम डिवाइड करेंगे 9 तो यहां पर हम 18 को करेंगे पहले 6 और 3 में 6 3 जा 18 अब 3 को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे तो 6 को आगे बढ़ाएंगे तो 6 का करेंगे 3 और 2 में 3 2 जा 6 चलिए नेक्स्ट क्वेस्चन करते हैं ग्वेस्चन 3 ड्रो टू डिफरेंट फैक्टर ट्रीज ऑफ 24 दो अलग अलग तरीकों से 24 के गुननखंड ब्रिक्स बनाईए तो यहाँ पर फ़स्ट बनाएंगे 24 को करेंगे 12 और 2 में उसके बाद 12 को करेंगे 6 और 2 में फिर 6 को करेंगे 3 और 2 में नेक्स्ट फैक्टर ट्री को कम्प्लीट करेंगे 24 को करेंगे 8 और 3 में 8 3 is a 24 फिर 8 को करेंगे 4 और 2 4 2 is a 8 उसके बाद 4 को करेंगे 2 और 2 क्योंकि 2 2 is a 4 चलिए next question करते हैं question 4 write the factors of 40 in the red circle A and factors of 60 in the blue circle B write the common factor of 40 and 60 in the purple part C common part of the two circle 40 के गुननखंड लाल वृत A में लिखिए 60 के गुननखंड नीले वृत B में लिखिए और 40 और 60 के साजा गुननखंड बैंगनी भाग C में लिखिए तो चलिए इसे हल करते हैं 40 के factors होंगे factors of 40 are 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20, 40 factor of 60 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, 60 अब हमें common factor लिखना है तो हम कर में पहले हम common factor लिखेंगे common factor जो है वो digits जो दोनों में आई हो तो यहां पर कौन कौन से digits आई है 1, 2, 4, 5, 10, 20 तो यह सभी digits हम C common part में लिखेंगे अब A part में लिखेंगे 8, 40 और B part में लिखेंगे 3, 6, 12, 15, 30, 16 चलिए next करते हैं question 5 answer the following निमन लिखित के उत्तर लिखिए A factors of 30 तो factors of 30 होंगे 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30 B factors of 45 तो 45 के factors होंगे 1, 3, 5, 9, 15, 45 C highest common factor of 30 and 45 तो आप यहां देखेंगे कि इनके जितने भी factors बने हैं उनमें जो common factor है जो digits दोनों में आ रही है तो वो highest common factor है 15 तो 15 को हम यहां लिखेंगे D factors of 14 तो factor of 14 लिखेंगे 1, 2, 7, 14 E factors of 28 तो यहां पर हम लिखेंगे 1, 2, 4, 7, 14, 28 F highest common factor of 14 and 28 अब हमें highest common factor लिखना है 14 और 28 का आप देख सकते हैं कि यहां पर 14 है that is the highest common factors of 14 and 28 तो यहां हम 14 लिखेंगे तो बच्चो यह worksheet यह complete होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे like and share जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे latest वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नॉलेज किंग्डम थैंक यूँ